वित्वंत्री निर्मला सीतारमान आज साल 2024 का अंत्री बजट पेश करेंगी बजट में ऐसी कई बात और शब्दों का उलेक होता है जिने हम आम तोर पर सुनते हैं समझने का एहसास भी होता है लेकिन उसकी परिभाश और व्याख्या के बारे में हमें पता नहीं होता आईए बजट में इस्तिमाल होने वाले ऐसे ही शब्दों के मायने सरल वासान भाशा में समझने की कोशिश करते हैं बजट का मतलब पड़े लिखे आदमी के लिए भी समझना टेड़ी खीर होता है बजट शब्द फ्रेंच भाशा के शब्द बोजेस से बना है इसकार्थ होता है फ्रेंच भाशा में इस शब्द लेटिन शब्द बुलगा से लिया गया है इसकार्थ है चमडे का थेला प्राचीन समय में बड़े वैपारी अपनी सारी मौदरी दस्तावेज एक थेले में रखते थे इसी तरह धीरे धीरे इस शब्द का प्रियोग संसादनों को जुटा कानी के लिए की गई हिसाब किताब से जुड़ गया इस तरह सरकारों की साल भर के आर्थिक भाही खाते को नाम मिला बजट सरकार द्वारा देश का आयवया लेखा जोखा पेश करने की शुरुआत बिटैन से हुई थी बिटैन की वित्यमंतरी संसद में जब आयवया का ल कानकारी होती है कि सरकार को काम का चलाने के लिए कितने उधार की जरूरत होगी कुल राजस्व का हिसाब किताब लगाने में उधार को शामिल नहीं किया जाता है यानि सरकार के खर्च और आमदनी के अंतर को वित्य घाटा या बजट्य घाटा कहा जाता है जब किसी देश तो या सर्विस आयात की जाती है तो इसके खीमत चुकानी पड़ती है इस तरहां देश में प्राफ भुकतान और भाली देशों को चुकाई गए खीमत पे जो अंतर आता है वह चालू खाता है घाटा कहलाता है सरकारी राजस्त सरकार को उसके सभी स्रोतों से होने वाली आमदनी होता है इसके विपरेत सरकार जिन जिन मदों में खर्च करती है उसे सरकारी गया कहते हैं ये सरकार की विद्यनीती का एक महत्तपूल हिस्सा होता है वित्यमंत्री संसद में बजट प्रस्ताव रखते हुई विभीन तरह के कर और शुल्क के माध्यम से होने वाली आमतनी और योजनाओं वा अन्य तरह के खर्चों का लेखा जो खापेश करती हैं उसे आमत्रपर बजट आकलन कहा जाता है इस विध्यक के माध्यम से ही आम बजट पेश करते हुई वित्यमंत्री सरकारी आमधरी बढ़ाने की विचार से नए करो आधी का प्रस्ताव करते हैं इसके साथ ही वित्य विध्यक में मौझूदा करप नाली में किसी तरह का संशोधन आधी को प्रस्तावित किया जाता है संसत की मंजूरी मिलने के बाद ही इससे लागू किया जाता है यदि राजस प्राप्तिया राजस्व खर्च से अधिक हैं तो यह अंतर राजस्व सर्प्लस की शेड़ी में होगा बिनियोग विध्या का सीधा अर्थ ही है कि तमाम तरह के उपायों के बावजूद सरकारी खर्च पूरे करने के लिए सरकार की कमाई नाकाफी है और सरकार को इस मत के खर्चे पूरे करने के लिए संचीत निधी से धन की जरूरत है एक तरह से वित्यमंत्री इस विध्या के माध्यम से संसस से संचीत निधी से धन निकालने की अनुमती मांगते हैं बजट पेश करते हैं वित्यमंत्री सरकारी अमधनी का ब्यौरा पेश करते हैं उनमें पूंजी का ताय भी शामिल होती है यानि इसमें सरकार द्वारा रिजर्व बैंक और विदेशी बैंक के लिए जाने वाले खर्ज ट्रेजरी चलानों की बिक्री होने से वाली आए के कि परिसंपत्ती खरीदने के लिए जो भुक्तान देना होता है वे इस श्रेणी में आता है केंद्र सरकार द्वारा राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों को दिये गए पिछले खर्जों की उगाही और सावजनी उपकरमों में अपनी हिस्तेदारी बेचने से प्राप्त लेखा जोगा ही अनुदान मांग है राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को सहायता के अलावा केंद्र सरकार की उजनाओं पर होने वाले सभी तरह के खर्चों को इसमें शामिल किया जाता है इसमें ब्यास की अदाएगी, रक्षा, सबसिटी, डाग, घाटा, पुल इस्पेंशन, आर्थिक सेवाय, सावजनीक उपकरमों को दिये जाने वाले खर्ज और राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों और विदेशी सरकारों को दिये जाने वाले खर्ज शामिल होते हैं ब्यूरो रिपोर्ट नए दिल्ली